दोस्तों, 2023 के पहले दिन ही सभी भारतिय खिलारी के लिए आया एक बहुत बुरी खबर क्योंकि BCCI ने लिया चोका देने वाला एक कड़ा फैसला वो एक ऐसा फैसला है जिससे भारतिय टीम के खिलारीों को भले ही पड़ेसानी का सामना करना पड़े लेकिन इससे टीम इंडिया को बहुत ज़्यादा फैदा होने वाला है क्योंकि इससे टीम इंडिया के परफॉर्मेंस में चार चांद लग जाएंगे दोस्तों हुआ यूंकि BCCI ने एक मीटिंग किया जिसमें रोहिस सर्मा साहीद BCCI के सभी मेंबर सामिल थे जिसमें ये कहा गया कि अब सभी सिनियर प्लेयर्स को भी घरेलू मैच यानि रंजी ट्रोफी सयद मुस्ताग अली ट्रोफी और विजय हजारे ट्रोफी में खेलना होगा और उसी के परफॉर्मेंस के आधार पर उसकी भारतिय टीम में वापसी होगी क्योंकि दोस्तों पहले सिनियर प्लेयर्स घरेलू मैच नहीं खेलते थे उसकी भारतिय टीम में डारेक्ट ही इंट्री हो जाती थी जिससे सिनियर प्लेयर्स के परफॉर्मेंस में काफी गिरावट देखी गई है वैसे क्या दोस्तों BCCI के इस फैसले से भारतिय टीम के परफॉर्मेंस में सुधार होगी कि नहीं कमेंट बॉक्स में अपना राए चेरूर लिखे है